हेलो बच्चों, ये जो क्वेश्चन है आपका एग्जाम्पल नंबर 1.10। देखिए क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, the electric field component in figure, ये हमें फिगर गिवन है। देखो electric field component are electric field along X axis हमें ये दे रखी है, और electric field along Y axis और अलोंग जेड एक्सिस जीरो दे रखा है। मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन सिर्फ अलोंग एक्स एक्सिस है। देखो यहाँ पे ये एक्स एक्सिस है ना, और ये वाई है, जेड है, तो इस डायरेक्शन में कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है, इधर भी कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है, सिर्फ इस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड है, ऐसे अलोंग एक्स एक्सिस। मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन ऐसे है। मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड बच्चों ये क्यूब रखा हुआ है तो इस क्यूब को क्रॉस करते हुए जा रही है, समझ रहे हो, ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड इसे क्रॉस करते हुए ऐसे जा रही है, समझ में आ रहा है आपको। ये इलेक्ट्रिक फील्ड की आपकी ये डायरेक्शन है। और अगर आपको बच्चों ये एक्स की, देखो यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला क्या लिखा हुआ है आपका, इलेक्ट्रिक फील्ड लिखा है alpha x one by two लिखा है ना, alpha x one by two. Alpha यहाँ पे कांस्टेंट है बच्चों, अल्फा की वैल्यू एट हंड्रेड दे रखी है तो कांस्टेंट है। अब बचा ये एक्स, एक्स तो डिस्टेंस है, ठीक है, ये आपका ओरिजिन है, ओरिजिन से जैसे ये यहाँ ए डिस्टेंस दूर ये क्यूब पर रखा हुआ है, ठीक है, ये वाला जो फेस है बच्चों ये ओरिजिन से ए डिस्टेंस पे रखा हुआ है, समझ में आ रहा है, ये वाला, ये लाइन इस वाले देखो ये, ये ए डिस्टेंस दूरी पे रखा हुआ है, ठीक है। तो एक्स क्या है, एक्स तो डिस्टेंस है, तो ये वाला जो फेस होगा, ये वाला जो फेस होगा, ये वाला फेस कितनी डिस्टेंस पे होगा, ये x is equal to two A distance पे होगा। अगर ये ए है बच्चों, ये सबसे पहली बात, ये जो क्यूब है ना इनकी साइड्स ए है, ये भी ए है, ये भी ए है, ये भी ए है, ये हमें गिवन है। तो अगर ये वाली डिस्टेंस अगर ए है तो ये वाली डिस्टेंस भी ए होगा। तो अगर ये वाला फेस क्यूब का ये वाला फेस अगर ए डिस्टेंस पे है तो ये वाला जो फेस होगा ना वो A plus A two A distance पे होगा। तो एक्स की वैल्यू क्या कर रही है, चेंज कर रही है। तो एक्स की वैल्यू अगर चेंज करेगी, ये एक्स क्या है, डिस्टेंस है, ठीक है, ए एक्स की वैल्यू अगर चेंज करेगी तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी क्या करेगा, चेंज करेगा। तो इसका मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पे कांस्टेंट नहीं है, मतलब नॉन यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है, समझ जाओ, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अगर हम इस क्यूब की बात करें तो क्यूब के टोटल छह फेस होते हैं। जैसे ये वाला फेस है, ऊपर वाला फेस है, साइड वाला है, ये नीचे वाला है, उस तरफ वाला है, ये वाला, फिर ये इधर इधर वाला जो फेस होगा, टोटल छह फेस होते हैं। पर इन छह फेस में से सिर्फ इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन जो इस, इस वाले फेस को, इस वाले फेस को क्रॉस कर रहा है और इस वाले फेस को क्रॉस कर रहा है, बाकी जो चार फेस है उन्हें क्रॉस नहीं कर रहा है। देखो यहाँ पे ये दो फेस को हाईलाइट कर रखा है, इसका मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जो है ना सिर्फ इस वाले फेस को क्रॉस कर रही है, इस वाले फेस को क्रॉस कर रही है। जो ऊपर वाला जो फेस है, ये नीचे वाला जो फेस है ना, इन्हें जस्ट टच करते हुए जा रही है। मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस इस सरफेस के, इस प्लेन के पैरेलल है। तो पैरेलल होने का मतलब इसे सिर्फ टच कर रही है पर क्रॉस नहीं कर रही है। तो जो ब-, बच्चों इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन जिस सरफेस को क्रॉस करती है ना, इलेक्ट्रिक फ्लक्स उसी सरफेस से एसोसिएटेड होता है। तो अगर इस सरफेस को इलेक्ट्रिक फील्ड क्रॉस कर रही है और इसे भी क्रॉस कर रही है तो इस सरफेस से एसोसिएटेड हमें इलेक्ट्रिक फ्लक्स निकालना है और इस सरफेस से एसोसिएटेड हमें इलेक्ट्रिक फ्लक्स निकालना है और दोनों इलेक्ट्रिक फ्लक्स को जोड़ देना है। तो हमारा जो इस यहाँ पे जो पूछा ना फ्लक्स थ्रू द क्यूब, वो हमारा निकल जाएगा। हमें क्या निकालना है बच्चों, यहाँ पे हमें फ्लक्स थ्रू क्यूब निकालना है।
तो हमें इतना समझ में आया कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जो है इस फेस को भी काट रही है, इस लेफ्ट फेस को, इस वाले राइट फेस को भी काटते हुए जा रही है, बाकी अदर फेसेस को तो काट नहीं रही है। तो फ्लक्स एक तो इस सरफेस के थ्रू बनेगा, फ्लक्स एक तो लेफ्ट फेस, ये वाला जो लेफ्ट फेस है इसके थ्रू बनेगा, और एक फ्लक्स इस राइट फेस के थ्रू भी बनेगा। ठीक है, समझ में आया? अब देखिए फ्लक्स का फॉर्मूला क्या होता है। फ्लक्स का फॉर्मूला होता है आपका E A cos theta, E A cos theta. अब एक और चीज बताता हूं, ये ए, ए एरिया होता है, आपकी एनसीईआरटी में हो सकता है E delta S cos theta लिखा हो फ्लक्स का फॉर्मूला, तो कंफ्यूज मत होना। मैंने ये डेल्टा एस का मतलब भी एरिया ही होता है, मैंने एरिया लिखा हुआ है यहाँ पे, कंफ्यूज मत होना। और इसी को बच्चों E dot A cos theta भी लिखते हैं। ठीक है, मैं इस फॉर्मूले का यूज कर रहा हूं, E dot A, sorry E dot A भी लिखते हैं। ई डॉट ए को ही ई ए कॉस थीटा भी बोला जाता है। इस फॉर्मूले का यूज हम तब करते हैं बच्चों, इस ई ए कॉस थीटा का फॉर्मूले का यूज हम तब करते हैं जब इलेक्ट्रिक फील्ड किसी प्लेन सरफेस को काटते हुए जाती है, तो वो काटेगी तो उस प्लेन सरफेस से एसोसिएटेड जो फ्लक्स होता है वो इतना होता है ई ए कॉस थीटा। जैसे इस प्लेन सरफेस को काट रही है, इसे काट रही है, तो यहाँ पे बच्चों जो फ्लक्स होगा हम पहले लेफ्ट फेस के थ्रू निकालेंगे, फिर इस राइट फेस के थ्रू भी फ्लक्स निकालेंगे, तो फिर उन्हें ऐड कर देंगे। तो मैं पहले लेफ्ट फेस के थ्रू फ्लक्स निकाल रहा हूँ, फॉर्मूला यही है ई ए कॉस थीटा। ठीक है, तो ये E A, sorry E A, E A cos theta यहाँ पे आ जाएगा। बस यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड हमें लेनी है ना, वो लेफ्ट फेस में जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, इस लेफ्ट फेस में जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी वो हमें लेनी है। ठीक है, समझ में आ रहा है। अब देखो यहाँ पे ऐसे करते हैं, आगे से सॉल्व करते हैं, फ्लक्स थ्रू लेफ्ट फेस, ये आपका ई एल हो जाएगा। और बच्चों ये ए का मतलब क्या, ए का मतलब एरिया है, एरिया तो बहुत आसानी से कैलकुलेट हो जाएगा। पहले इस थीटा को निकाल लेता हूँ, थीटा किधर होगा, देखो थीटा होता है is the angle between electric field and area vector. तो बच्चों इस इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन यहाँ पे किधर होगी, इस तरफ होगी। हम यहाँ पे का फ्लक्स निकाल तो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन इधर होगी। और बच्चों जो एरिया वेक्टर होता है वो हमेशा प्लेन सरफेस के ऐसे आउटवर्ड होता है, बाहर की तरफ। ये आपका एरिया वेक्टर है, ये आपका एरिया वेक्टर है, ये आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस की डायरेक्शन है। देखो ये एरिया वेक्टर इधर दे रखा है, तो यहाँ एन कैप लिखा है, इससे कंफ्यूज मत होना। एन कैप क्या होता है, यूनिट वेक्टर होता है। ठीक है, तो किसी भी वेक्टर को यूनिट वेक्टर ही डायरेक्शन प्रोवाइड करता है। तो इन दोनों में जो एंगल बन रहा है थीटा, वो कितना बन रहा है, 180 डिग्री बन रहा है। तो ये थीटा की जगह 180 डिग्री आ जाएगा, कॉस 180 डिग्री। बाकी कुछ थोड़ा ना करना है। यहाँ ई एल ये ए, अरे कॉस 180 डिग्री क्या होता है, माइनस वन होता है, तो ये नेगेटिव हो जाएगा। अब देखिए ऐसे करते हैं, ऐसे करते हैं, ये जो electric field in left face है ना, इस लेफ्ट फेस में कितना इलेक्ट्रिक फील्ड है उसे निकाल लेते हैं। तो इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला तो ये है, इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला तो ये हमें गिवन था ना, alpha एक्स की पावर वन बाई टू। तो अगर मुझे electric field in left face निकालना है तो इसी फॉर्मूले को यूज करना है। alpha तो कांस्टेंट है, एक्स क्या है, डिस्टेंस है, मतलब हमें इलेक्ट्रिक फील्ड कितने डिस्टेंस में निकालनी है, ये लेफ्ट फेस यहाँ पे है ना, तो ये लेफ्ट फेस कितने डिस्टेंस में, x is equal to A distance पे रखा हुआ है ये वाला लेफ्ट फेस। तो यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा, मतलब ए डिस्टेंस, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ए हो जाएगी। बस एक्स की जगह में ए पुट करना है, ए वन बाई टू, बस इसी को यहाँ पुट करना है, इस जगह में, इस जगह में पुट करना है, alpha A One by two. Area कितना हो जाएगा भाई, इसका जो एरिया हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, साइड इंटू साइड, साइड कितनी देर की ए, क्यूब की साइड कितनी देर की ए, तो ए इंटू ए, एरिया हो गया आपका ए इंटू ए। तो ये alpha एल कितना हो जाएगा माइनस ये A one by two into A की पावर टू, ठीक है। तो ये हो गया आपका बच्चों माइनस alpha ए की power one by two plus, sorry इन दोनों का जो इंटू होगा ये बेस सेम है ना, तो ये पावर्स ऐड हो जाएंगी, तो two plus one by two कितना होता है, ये फाइव बाई टू होता है। तो इस तरीके से बच्चों जो हमें फ्लक्स निकालना था थ्रू लेफ्ट फेस वो निकल गया है। अब थ्रू राइट फेस भी निकाल लेते हैं, फिर उन्हें ऐड कर देंगे, ठीक है। तो flux through right face formula यही होगा आपका ई ए, यही वाला formula E A cos theta, E A cos theta हो जाएगा। बस यहाँ पे थ्रू राइट हमें electric field in right face निकालना है, ठीक है। तो बच्चों सबसे पहले इस थीटा को निकाल लेते हैं, सबसे पहले इस थीटा को निकाल लेते हैं। तो इस राइट फेस की अगर मैं बात करूं, यहाँ का हम फ्लक्स निकाल रहे हैं, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन तो इस तरफ है, और जो एरिया वेक्टर होगा ना, जैसे यहाँ पर मैं एरिया वेक्टर इधर लिया था, तो एरिया वेक्टर हमेशा आउटवर्ड होता है, बाहर की तरफ। जैसे इस प्लेन सरफेस का अगर एरिया वेक्टर निकालना तो आउटवर्ड ऐसे बाहर की तरफ, तो ये एरिया वेक्टर है और ये इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन है। जैसे यहाँ पे एनसीईआरटी में आपका एरिया वेक्टर इस तरफ दे रखा है ना, ये एन कैप, तो आउटवर्ड होगा एरिया वेक्टर, ठीक है। तो देखो दोनों की डायरेक्शन क्या सेम है, तो यहाँ पे थीटा क्या बन रहा है, जीरो डिग्री बन रहा है। दोनों वेक्टर की डायरेक्शन सेम है ना, theta is the angle between इन दोनों के, ये दोनों जो एंगल बना रहे हैं उसी को थीटा बोलते हैं। तो दोनों की डायरेक्शन क्या है यहाँ पे सेम है, तो थीटा तो जीरो हो गया, तो कॉस जीरो डिग्री कितना होता है, वन होता है, ठीक है। तो ये इंटू वन हो गया, मतलब इतना ही आ जाएगा ई आर ए, ठीक है। अब यहाँ पे सिर्फ वैल्यू पुट करनी है, ये फ्लक्स थ्रू राइट फेस, यहाँ से थ्रू राइट फेस जो होगा बच्चों वो कितना होगा, ई आर कैसे निकालेंगे, तो बस इसी फॉर्मूले का हम यूज़ करेंगे ई आर के लिए। तो देखो जो बच्चों यहाँ पे ई आर अगर मैं यहाँ पे निकालूं इस फॉर्मूले के जरिए, ये फॉर्मूला हमें गिवन था ना, तो E R is equal to हो जाएगा, ये alpha आएगा और आ ये जो एक्स है, एक्स की वैल्यू चेंज हो जाएगी बस, क्योंकि बच्चों हमें राइट फेस में यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है, तो ये वाला जो राइट फेस है ये यहाँ से लेकर के यहाँ तक की जो डिस्टेंस है वो कितनी है, एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी यहाँ से लेकर के यहाँ तक, ये तो ए है और ये भी ए है, तो A plus A two A हो जाएगा। तो यहाँ पे एक्स की जगह में मुझे क्या लेना है, टू ए पुट करना है, इस फॉर्मूले में एक्स की जगह टू ए पुट करना है। अब पावर वन बाई टू, समझ में आ रहा है, टू ए की पावर वन बाई टू आएगा यहाँ पे। तो ये ई आर क्या हो जाएगा आपका, ये alpha यहाँ पे इसकी जगह मैं लिख रहा हूँ ये टू ए की पावर वन बाई टू और ये एरिया की जगह में ए स्क्वायर आ जाएगा, समझ में आ रहा है। तो ये फ्लक्स थ्रू राइट फेस कितना हो जाएगा, ये alpha और टू की पावर वन बाई टू तो ये रूट टू हो जाएगा, और ये ए की पावर वन बाई टू और ए की पावर टू कितना हो जाएगा, इनको अगर आप सॉल्व करोगे ना, तो लो पहले ऐसे ही लिख देता हूँ यहाँ पे आपके लिए, इसे अगर सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा आपका ए की पावर फाइव बाई टू, ठीक है। अब क्या करना है, मैंने जस्ट ऐड करना है, देखो यहाँ क्या करना है, ऐड करना है, बाकी कुछ नहीं करना। तो फ्लक्स थ्रू क्यूब हमें निकालना है, तो इन दोनों को ऐड कर दो, इन दोनों को ऐड कर दो, बाकी कुछ भी नहीं करना। तो यहाँ पे alpha ए की पावर फाइव बाई टू तो कॉमन आ जाएगा, ये माइनस वन आएगा और प्लस क्या आएगा बच्चों, ये रूट टू आएगा। समझ में आ रहा है? अब देखो बच्चों alpha ए की power five by two minus one plus root two की वैल्यू कितनी होती है बच्चों, रूट टू की वैल्यू होती है one point four one four, इतनी होती है ना, हाँ। तो ये हो जाएगा आपका alpha ए की पावर फाइव बाई टू, इसको सॉल्व करूँगा तो कितना आएगा, ये आएगा आपका into zero point four one four आएगा। अब देखिए alpha और ए की वैल्यू कितनी दे रखी है, देखो alpha दे रखा है यहाँ पे एट हंड्रेड और ए की वैल्यू दे रखी है जीरो पॉइंट वन, तो इसे लिख देते हैं, ये एट हंड्रेड है इंटू ये ए की वैल्यू जीरो पॉइंट वन है कि power five by two into zero point four one four. अब थोड़ी मेहनत हमें ना इसे सॉल्व करने में कर लगानी पड़ेगी, बस थोड़ी सी मेहनत। यहाँ पे इसे लिख देता हूँ मैं eight hundred into zero point one five upon two into zero point four one four है, ठीक है, जीरो पॉइंट फोर वन फोर। अब देखो इसे थोड़ा सॉल्व करने में थोड़ा सा थोड़ी कैलकुलेशन लगेगी इसमें, मैं बता देता हूँ कैसे करना है। इसे जीरो पॉइंट वन की पावर अगर ये फाइव पॉइंट टू लिखा है ना, बहुत ही सिंपल है। देखो इस जीरो पॉइंट वन को ऐसे लिखो, ये फाइव लिखा और ऐसे वन अपॉइंट टू भी लिख दिया, पावर फाइव और इंटू वन अपॉइंट टू, ठीक है। अब इस जीरो पॉइंट वन को मैं ऐसे लिख सकता हूँ, वन अपॉइंट टेन लिख सकता हूँ कि पावर फाइव और पावर वन अपॉइंट टू, समझ में आ रहा है। इसे मैं ऐसे लिख सकता हूँ वन की पावर फाइव, टेन की पावर फाइव और ये वन अपॉइंट टू, समझ में आ रहा है। तो ये फाइनली क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा अपॉन ये हो जाएगा आपका टेन की पावर फाइव को मैं ऐसे लिख सकता हूँ टेन की पावर टू, टेन की पावर टू इंटू टेन ऐसे लिख सकता हूँ, और ये वन अपॉइंट टू लिखा हुआ है ना पावर, तो ये रूट के अंदर आ जाएगा इस तरीके से। तो इस तरीके से बच्चों ये रूट वन तो वन ही हो जाएगा, और ये टेन की पावर टू, टेन की पावर टू में एक टेन, टेन की पावर टू बाहर आ जाएगा क्योंकि ये पेयर है, और सिर्फ एक टेन जो है रूट के अंदर रह जाएगा। तो ये क्या आ गया, one upon hundred root ten आ गया, बस सिंपल। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, इसकी वैल्यू मैंने निकाल दी, कितनी आ रही है ये वन अपॉन हंड्रेड और ये रूट टेन आ रही है into zero point four one two आ रहा है, फोर वन फोर आ रहा है, ठीक है। तो ये हंड्रेड एट या एट हंड्रेड हो जाएगा, तो एट को इससे मल्टीप्लाई कीजिए बच्चों, कितना आ रहा है। सबसे पहले बच्चों रूट टेन जो होता है इसकी वैल्यू पता है कितनी होती है, इस वैसे ये वैल्यू आपको गिवन होंगी, पर इस वैल्यू को रट लीजिए, रूट टेन कुछ वैल्यू हमें रटनी भी पड़ती है, ठीक है। ये वैल्यू होती है आपकी थ्री पॉइंट वन सिक्स टू होती है, ठीक है। अब ये एट फोर जा कितना thirty two, three carry eight one जा eight nine ten eleven one carry eight four जा थर्टी टू, ये थर्टी थ्री, तो यहाँ डेसिमल यहाँ आएगा और ये थ्री पॉइंट वन सिक्स टू आ जाएगा, ठीक है। तो इसे जब आप काटते हो ना तो आपका जो आंसर आता है one point zero four seven आता है। इसी को आप राउंड ऑफ में वन पॉइंट जीरो फाइव भी लिख सकते हो, newton metre square per coulomb, यही आपका आंसर है, ठीक है। फ्लक्स थ्रू क्यूब जो आ रहा था। अब देखो जो असली क्वेश्चन है ना, असली क्वेश्चन देखो ये है, यहाँ पे पूछ रहा है charge within the cube पूछ रहा है। तो बच्चों हमें ये बताना है कि कोई एक क्यूब है, उस क्यूब के अंदर कितना चार्ज होना चाहिए, किसी भी क्यूब के अंदर कितना चार्ज होना चाहिए कि उस चार्ज से इतना ही फ्लक्स बने, इतना ही फ्लक्स बने। बच्चों इस वाले क्यूब की बात नहीं कर रहा है, इस वाले क्यूब की बात नहीं कर रहा है, मैं पहले ही बता देता हूँ। आप खुद सोचो, अगर ये क्यूब है, हमें charge with in the cube पूछ रहा है अगर, तो अगर इस क्यूब के अंदर अगर कोई चार्ज होता तो इससे भी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस निकलती, इससे भी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस निकलती। तो यहाँ पे तो हमने इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस सिर्फ इस डायरेक्शन में ली है ना, इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हमने निकाला था electric field along X axis, हमने इलेक्ट्रिक फील्ड को इस डायरेक्शन में लिया था। लेकिन अगर यहाँ अंदर कोई चार्ज होगा तो उससे भी इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस चारों तरफ निकलेंगी, तो फिर तो इलेक्ट्रिक फील्ड की हर तरफ डायरेक्शन हो जाती। लेकिन यहाँ पे पूछा charge with in the cube पूछ रहा है, तो जब भी क्वेश्चन में charge with in the cube रहता है ना, वो कह रहा है कि कोई भी आप क्यूब ले लीजिए और उसके अंदर कोई चार्ज रखा हुआ है बस, और वो उस चार्ज के बारे में हमें बताना है कि वो चार्ज कितना है। अगर उस चार्ज से जो फ्लक्स बन रहा है वो फ्लक्स कितना बन रहा है, इतना ही फ्लक्स बन रहा है। समझ में आ रहा है? तो जैसे ना ऐसे मतलब ऐसे ये क्यूब दे रखा है, ये क्यूब दे रखा है, ठीक है, इस तरीके से एक क्यूब दे रखा है आपका, इस तरीके से क्यूब दे रखा है, इसके अंदर एक क्यू चार्ज है। अब बच्चों इससे ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स ऐसे बाहर निकल लूँगे, बाहर निकल लूँगे, ऐसे निकल लूँगे ना, तो ये सरफेस को क्या कर रही है, काटते हुए जा रही है। तो इस सरफेस से एसोसिएटेड जो फ्लक्स है ना, वो फ्लक्स हमें इतना ही लेना है 1.05। तो वो कह रहा है कि ये जो फ्लक्स है, इतना फ्लक्स कितने चार्ज की वजह से बन रहा है। तो इस टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं ना, इस टाइप के क्वेश्चन करने के लिए हमें बच्चों गॉस थ्योरम लगाना पड़ता है। तो according to Gauss theorem, Gauss theorem, ये गॉस थ्योरम का कॉन्सेप्ट है। अकॉर्डिंग टू गॉस थ्योरम बच्चों फ्लक्स क्या होता है आपका, क्यू अपॉन एप्सिलॉन not होता है, क्यू अपॉन एप्सिलॉन not होता है। गॉस थ्योरम तो पता ही होगा ना, गॉस थ्योरम ये कहते हैं कि कोई भी क्यू चार्ज है बच्चों, इससे ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस निकल रही हैं, तो उसके चारों तरफ आपको क्या करना है, सिर्फ कैसा भी एक गॉसियन सरफेस बना दो, ऐसे सरफेस बना दो कैसा भी। और आपसे पूछा जाता है कि इस सरफेस, ये सरफेस कितना इलेक्ट्रिक फ्लक्स बना रहा है, तो उसके लिए फॉर्मूला यही होता है क्यू अपॉन एप्सिलॉन not. इसके सिवाय कुछ नहीं होता फॉर्मूला, बस यही करना पड़ता है Q upon epsilon naught. Surface का शेप एंड साइज कैसे भी हो, चाहे सरफेस क्यूब सरफेस, चाहे वो बॉडी जो है ना, ये जो हमने सरफेस बनाया हो, चाहे वो क्यूब की तरह हो, चाहे ऐसा हो, चाहे एक सर्कल, चाहे एक स्पेयर की तरह हो, कैसा भी हो, सबका फ्लक्स इतना ही निकलेगा क्यू अपॉन एप्सिलॉन not. तो हमें ये कह रहा है कि यहाँ पे हमने किसी चार्ज के अंदर एक क्यूब रखा हुआ है, तो वो क्यूब जो फ्लक्स बना रहा है ना, इतना ही फ्लक्स बना रहा है, तो वो चार्ज कितना होगा, calculate the charge within the cube हमें बताना। तो बच्चों मान लो ये क्यूब है, एक नया क्यूब है, उसके अंदर एक चार्ज रखा हुआ है, तो फॉर्मूला तो यही हो जाएगा, फ्लक्स ये वाला लेंगे हम 1.05, ये वाला फ्लक्स, ठीक है, तो 1.05 फ्लक्स ये बना रहा है, इस क्यू चार्ज को हमें निकालना है upon epsilon naught. Epsilon naught की वैल्यू कितनी होती है, 8.854 होता है ना, 8.854 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेल्व होता है। तो ये क्यू इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, बस इन्हें मल्टीप्लाई कीजिए 1.05 into eight point eight five four into ten की पावर माइनस ट्वेल्व। इसका जो मल्टीप्लाइकेशन आता है, मल्टीप्लाइकेशन खुद कीजिएगा, और अगर नहीं कर रहे हो तो गलती कर दी फिजिक्स ले करके, ठीक है, थोड़ी प्रैक्टिस कीजिए, ज़्यादा लेजी नहीं होने का, ठीक है।